चलिए आज हम देखेंगे अजय सिंह रावत जी की पुस्तक से जुड़ी टेस्ट सीरीज का भाग चार। यहाँ भी हम पच्चीस महत्वपूर्ण प्रश्न, हम लगातार क्रमबद्धता से अजय सिंह रावत से संबंधित प्रश्नों को देख रहे हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज की टेस्ट सीरीज। हमारा कल का अंतिम प्रश्न था, लखुली विराली किस चंद का उपनाम था? तो किस चंद को हम लखुली विराली के नाम से जानते हैं? तो इसका सही आंसर था हमारा लक्ष्मी चंद। आज का हमारा पहला प्रश्न है, कत्यूरी राजकुमारों की उपाधि थी। तो इन चार में से कत्यूरी राजकुमारों की उपाधि क्या थी? तो कत्यूरी राजकुमारों की उपाधि थी, इसका सही आंसर है रजबार। कत्यूरी राजकुमारों को हम रजबार कहते थे, जबकि गुसाई और कुंवर ये चंद राजकुमारों की उपाधि थी। अगला हमारा प्रश्न, चंद शासन में गरखे का प्रशासक था। तो गरखा जो थी चंद शासन में एक प्रशासनिक इकाई थी और इसका जो प्रशासक होता था वो होता था नेगी। अगला हमारा प्रश्न, चंद शासन में गल्ला छाड़ा था। तो चंद शासन में जो शब्द हमने देखा यहाँ पे गल्ला छाड़ा, ये किस चीज़ के लिए प्रयुक्त होता था? तो इसका सही आंसर है उपज का छठवां हिस्सा। उपज के छठवें हिस्से को कहते थे गल्ला छाड़ा, जिसे राजकर के रूप में लिया जाता था। अगला हमारा प्रश्न, चंद शासन में कैनी का अर्थ क्या था? तो एक शब्द देखने को मिलता है कैनी, तो किसके लिए हम कैनी शब्द का प्रयोग करते हैं? तो इसका सही आंसर इन चारों में से होगा भूदास। जो भूमि दास होते थे, जो किसानों के नीचे काम करते थे, किसानों के खेतों में काम करते थे, उनको हम कैनी कहते हैं। अगला हमारा प्रश्न, चंदों के समय राजकरों की संख्या थी। तो चंदों के समय में कितने राजकर कुमाऊं में मौजूद थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा थर्टी सिक्स, छत्तीस राजकर चंदों के समय में थे। अगला हमारा प्रश्न, चंदों के समय नदी के पुलों पर लगने वाला कर क्या था? तो इनमें से कौन सा ऐसा कर एक कर है जो चंदों के समय नदी के पुलों पर लगता था, या पुल पार कर, पुल पार, पुल पार करने पर जो टैक्स लगता होगा वो कौन सा टैक्स था? इसका सही आंसर है जूलिया। जूलिया कर पुलों पर लगता था। अगला प्रश्न, चंद शासन द्वारा माल भाबर व भोटिया व्यापारियों से वसूला जाने वाला कर था। तो माल भाबर का अर्थ तो हो, हो चुका है तराई वाला हिस्सा, और भोटिया व्यापारियों से जो तिब्बत से व्यापार करते थे उनसे कौन सा कर वसूला जाता था? तो इसका सही आंसर है सिरती कर को इनसे वसूला जाता था। अगला हमारा प्रश्न, चंद शासन में कूत का अर्थ क्या था? तो इन चारों में से चंद शासन में जो शब्द है हमारा कूत, उसका अर्थ क्या था? तो इसका अर्थ था नगद के बदले दिया गया अनाज। जब टैक्स में कोई किसी के पास नगद नहीं होता था तो वो टैक्स के बदले अनाज भी अदा कर सकता था। अगला हमारा प्रश्न, चंदा द्वारा युद्ध के समय लिया जाने वाला कर क्या था? तो कुमाऊं में चंदा द्वारा जो युद्ध के समय कर लिया जाता था उसको क्या कहते थे? तो इसका सही आंसर है मांगा। मांगा कर तब लगाया जाता था जब युद्ध के समय आपातकाल की स्थिति आती थी। अगला हमारा प्रश्न, चंदों में लेखक हेतु देय कर था। तो देखो राजा बहुत सारे लेखक अपने आस पास रखते थे, तो इनको, इनके लिए जो कर लगाया गया था जनता पर वो था साहू रतंगली दोनों, ये दोनों कर जनता पर लगाए गए थे लेखकों के लिए। अगला हमारा प्रश्न, चंदों में सेना हेतु लिया जाने वाला कर था। तो चंदों में सेना हेतु कौन सा कर लिया जाता था? तो इसका सही आंसर है कटक। और कटक जो है वो सेना का पर्यायवाची भी होता है। तो सेना के लिए जो कर लिया जाता था वो था कटक। अगला प्रश्न, चंदों में राज सेवकों हेतु लिया जाने वाला कर था। तो राजा के काम काम काज के लिए बहुत सारे राज सेवक उसके साथ होते थे, छोटे मोटे कामों के लिए भी। तो उनके लिए जो कर लिया जाता था वो इन चारों में से था। स्यूक, मांगा की हम बात कर चुके हैं, मांगा एक युद्ध कर था, जबकि साहू लेखक के लिए एक कर था और कूत नगद के बदले दिया जाने वाला अनाज था। अगला हमारा प्रश्न, चंद शासन में कामगारों से लिया जाने वाला कर था। तो इनमें से कौन सा कर चंद शासन में कामगारों से लिया जाता है, जैसे शिल्पकार या अन्य वर्ग के लोगों से? तो इसका सही आंसर है मिझारी कर। यहाँ पर ये मिझरी हो गया है, जबकि इसका सही आंसर है मिझारी कर। हमारा अगला प्रश्न, चंद शासन में हर परिवार पर लगा हुआ कर था। तो चंद शासन में से कौन सा कर जो हर परिवार पर लगा हुआ था? तो ये था मौकर। अगला प्रश्न, चंदों के समय महाजन को दिया कर था। तो चंदों के समय महाजन को जो कर दिया जाता था उसका सही आंसर है चोपदार। अगला प्रश्न, पौरी पंद्रह विश्वा शब्द का प्रयोग चंद किसके लिए करते थे? तो जो ये शब्द है पौरी पंद्रह और विश्वा, ये किसके लिए प्रयोग किया जाता था ये शब्द? तो इसका सही आंसर है समस्त जनमानस हेतु। जब चंद शासक समस्त जनमानस की बात करते हैं तो वहाँ पर यहाँ पर पौरी पंद्रह विश्वा शब्द का प्रयोग करते थे। अगला प्रश्न, मूल जागेश्वर मंदिर का निर्माण किसने किया? तो जागेश्वर का जो मूल मंदिर है जो स्थित है अल्मोड़ा में, और ये अल्मोड़ा में है जटागंगा के तट पर। तो इसका जो निर्माण किया मूल में कत्यूरियों ने इसका मूल निर्माण किया था। अगला हमारा प्रश्न, इनमें से एलोरा के कैलाश मंदिर के समान बना देवालय है। तो हम इसके बारे में कल बात कर चुके हैं। एलोरा के कैलाश मंदिर के समान जो राष्ट्रकूट राष्ट्रकूटों ने जो जिस मंदिर को बनाया, एलोरा का कैलाश मंदिर राष्ट्रकूटों ने, यहाँ पे गलत हो गया। तो इस मंदिर को जो राष्ट्रकूट में कृष्ण फर्स्ट ने जिसको बनाया था उसके समान उत्तराखंड में कौन सा मंदिर है? तो एक हथिया देवाल जो हमारा है, जिसको बाज बहादुर चंद ने बनाया, वो है एलोरा के कैलाश मंदिर के समान दिखने वाला मंदिर। ये एलोरा के मंदिर को भी एक ही पत्थर को काट कर बनाया गया है और इसे भी एक ही पत्थर को काट कर बनाया गया है। अगला प्रश्न, अकबरनामा के अनुसार रुद्रचंद की ने अकबर से कहाँ भेंट की? तो अकबरनामा के अनुसार रुद्रचंद ने अकबर से किस स्थान पर भेंट की? तो इसका सही आंसर है लाहौर में।
और अकबर के नागौर अभियान में, जो नागौर अभियान था, इसमें रुद्रचंद ने अकबर का साथ दिया था, ये भी लिखा गया है अकबरनामा में। अगला प्रश्न, अकबरनामा के अनुसार रुद्रचंद अकबर के से किस वर्ष लाहौर में मिला? तो अकबरनामा में जो तिथि अंकित है रुद्रचंद से अकबर से मिलने की, तो वो कौन सी तिथि है? तो इसका सही आंसर है पंद्रह सौ अठासी। अगला प्रश्न, एटकिंसन के अनुसार चंदों के समय जमीन का मालिक कहलाता था। तो एटकिंसन ने अपनी पुस्तक में लिखा है कि चंदों के, चंदों में जमीन का मालिक कहलाता था, चंदों के समय में वो कहलाता था थातवान। थात का अर्थ होता है जमीन। अगला प्रश्न, चंद शासन में दीवान का पद था, तो किस पद को दीवान कहा जाता था चंद शासन में? तो इसका सही आंसर है प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री पद को इस समय दीवान कहा जाता था। अगला हमारा प्रश्न, मल्ल कहाँ की उपाधि थी? तो कहाँ के राजाओं को मल्ल कहा जाता था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सीरा, पिथौरागढ़ का और नेपाल के बॉर्डर पर ये स्थित था। और मल्ल कहने का कारण इसको था क्योंकि ये मल्ल युद्ध के व्यसनी थे। अगला हमारा प्रश्न, गरसार ग्राम को लूटकर बद्रीनाथ को भेंट किया गया था। किसने किया था गरसार ग्राम को लूटकर बद्रीनाथ को भेंट? तो इसका सही आंसर है फतेहपति शाह। देखिए हुआ ये था कि कुमाऊं के चंद शासक जगत चंद ने, जिस, जिसके जिसके समय को कहते हैं कुमाऊं का स्वर्णकाल, इसने अटैक किया था फतेहपति शाह की राजधानी श्रीनगर पर, उसे लूटा था। तो बदले में जब फतेहपति शाह ने कुमाऊं पर आक्रमण किया तो उसने गरसार ग्राम कत्यूर घाटी में स्थित है, इसको लूटकर बद्रीनाथ की भेंट चढ़ा दिया, क्योंकि जब अब, अब इससे जो भी टैक्स होगा वो जाएगा बद्रीनाथ मंदिर को, ऐसा कुछ किया था। अगला हमारा प्रश्न, ज्ञानचंद सेकंड के बाद कौन शासक बना? तो ज्ञानचंद सेकंड, सेकंड के बाद शासक कौन बना? तो इसका सही आंसर है जगत चंद। तो ये थे हमारे आज के पच्चीस प्रश्न।